आईजी ने लालसोट शहर में कर्फ्यू ग्रस्त क्षेत्रों का किया दौरा। राजस्थान पुलिस के जयपुर रेंज के आईजीएस से गांथेर गुरुवार शाम को लालसोट पहुँचे। इस दौरान उन्होंने राजौली मोड़, आजाद चौक, झरंडा चौक, कोथून रोड समेत कई इलाकों का दौरा करते हुए कर्फ्यूग्रस्त क्षेत्रों का जायजा लिया। इसके बाद वे लालसोट पुलिस थाने पर पहुँचे, जहाँ अतिरिक्त जिला कलेक्टर लोकेश कुमार मीना व अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अनिल सिंह चौहान से हालात के बारे में फीडबैक लिया और उचित दिशा निर्देश भी दिए। इस दौरान उपखंड अधिकारी जेपी गुर्जर, लालसोट सीओ मनराज मीना, विकास अधिकारी योगेश कुमार एवं थाना प्रभारी अमित चौधरी भी मौजूद रहे। लालसोट में कर्फ्यू जारी, पुलिस की सख्ती के चलते गलियाँ भी सूनी। शहर में गत सप्ताह शनिवार को एक लेब संचालक के कोरोना पॉजिटिव होने का मामला सामने आने के बाद जिला कलेक्टर द्वारा लागू किया गया कर्फ्यू गुरुवार को भी जारी रहा। कर्फ्यू के चलते छठे दिन गुरुवार को भी पूरे शहर में सन्नाटा पसरा रहा। इस दौरान पूरे दिन भर पुलिस के जवान बाइक पर शहर की गलियों में भी घूमकर वहां जमे रहने वाले लोगों को उनके घरों पर ही रहने की हिदायत देते रहे। पुलिस की इस सख्ती के चलते अब शहर की गलियाँ भी सूनी नजर आने लगी है। वहीं दूसरी ओर गुरुवार को भी अतिरिक्त जिला कलेक्टर लोकेश कुमार मीना व अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अनिल सिंह चौहान भी लालसोट में ही मौजूद रहे और हालात पर निगाहें बनाए रखी। राजस्थान पुलिस स्थापना दिवस के अवसर पर पुलिस कर्मियों को दिए फूल। राजस्थान पुलिस स्थापना दिवस के मौके पर शहर के जमात चौराहे पर थाना प्रभारी अमित चौधरी व अन्य पुलिस कर्मियों को फूल देकर सम्मानित किया गया। इस मौके पर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव कमल मीना, पालिका अध्यक्ष जगदीश सैनी, पार्षद दयाराम स्वामी, अशोक जम्मात, धनपतदास स्वामी समेत कई जनों ने थाना प्रभारी व पुलिस कर्मियों को फूल देकर पुलिस स्थापना दिवस की शुभकामना देते हुए सम्मानित किया। इस मौके पर कमल मीना ने कहा कि इस संकट की घड़ी में जिस तरह पुलिसकर्मी पूरे देश में मुस्तैदी के साथ अपनी ड्यूटी करते हुए आम जन को कोरोना संक्रमण से बचा रहे हैं, वे एक सराहनीय कार्य है।
आज पुलिस स्थापना दिवस है राजस्थान की सोलह अप्रैल को। इसमें सभी पुलिस वालों को हार्दिक शुभकामनाएँ। इन्हीं की मेहनत का नतीजा है कि आज भारत विकसित विकासशील देश में विकसित देशों में जिसमें घुटने टेक रखे हैं उनके सामने अपन कुछ भी नहीं है। उसके बावजूद भी आ, आज ये देखो भारत ने मुस्तैदी इन्हीं की सेवा की वजह से इनकी मेहनत की वजह से आज भारत बचा हुआ है। पूरा कंट्रोल है कोरोना पर।
आओ भाई साहब। हम भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करते हैं।
धर्मराज।
चिकित्सा कर्मियों ने दोबारा घर घर सर्वे शुरू किया। शहर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र चिकित्सालय पर कार्यरत एक चिकित्सक के आवास पर कुछ दिनों पूर्व तक कार्य करने वाले एक युवक के बुधवार को कोरोना पॉजिटिव आने के बाद अब विभाग के अधिकारियों ने उक्त चिकित्सक के आवास पर पिछले दिनों इलाज पर पहुँचने वालों मरीजों की छानबीन करना शुरू कर दिया है। गुरुवार से ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर धीरज शर्मा की अगुवाई में चिकित्सा कर्मियों ने पूरे लालसोट शहर में घर घर जाकर चिकित्सक के आवास पर पिछले दिनों इलाज पर पहुँचने वालों मरीजों की जानकारी जुटाना शुरू किया। ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर धीरज शर्मा ने इस दौरान अपनी टीम के साथ शहर के राजौली मोड़ क्षेत्र में घर घर सर्वे किया। ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर धीरज शर्मा ने बताया कि उक्त चिकित्सक के आवास पर गत दिनों पहुँचे सभी लोगों की तलाश करते हुए उनकी भी जाँच कराई जाएगी। सैंतालीस जनों के लिए सैंपल, दो को भेजा क्वारंटीन सेंटर पर। शहर में कोरोना पॉजिटिव आए मरीजों के संपर्क में आए लोगों की जाँच के लिए सैंपल लिए गए। ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर धीरज शर्मा ने बताया कि बुधवार को कोरोना जाँच के लिए सैंतालीस जनों के लिए नमूने लिए गए। इनमें जयपुर व दिल्ली से आने वाले दो जने भी शामिल हैं, जिन्हें जाँच के बाद अस्थायी क्वारंटाइन में भेज दिया गया।